नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि मेरी वेबसाइट में क्या-क्या खास चीज़ें हैं, क्या-क्या खास बातें हैं और आपको क्यों मेरी वेबसाइट को विजिट करना चाहिए। आपने देखा होगा कि मेरी दो साल की यूट्यूब जर्नी में मैंने अधिकांश कंटेंट का पीडीएफ आप लोगों को उपलब्ध कराया था और कराता भी हूँ, लेकिन अभी कुछ दिनों से क्या होता है, कुछ स्पेस का प्रॉब्लम आ रहा था। जहाँ मैं जो जहाँ से मैं आपको पीडीएफ शेयर करता हूँ वहाँ से स्पेस का प्रॉब्लम आ रहा था, कई प्रकार की तकनीकी समस्याएं आ रही थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के लिए वेबसाइट्स मैं लॉन्च कर दूँ ताकि जो छात्र मेरे कंटेंट को पढ़ना चाहें बहुत ही आसानी से मेरी सामग्री तक आपकी पहुँच हो, हर समय आपके पहुँच में वह सामग्री रहे और वीडियो देखने के साथ साथ आप उस कंटेंट को कभी भी प्रामाणिक सामग्री के रूप में पढ़ सकें। तो मैंने 22 जुलाई 2023 को इस वेबसाइट, दो वेबसाइट्स हैं मेरे, उनको मैंने लॉन्च किया है और उसमें मैं प्रयास करता हूं कि आप लोगों को स्तरीय और प्रामाणिक पाठ्य सामग्री उपलब्ध कराने का प्रयास कर सकूं, क्योंकि कुछ छात्रों का रुझान वीडियो देखने में होता है और कुछ छात्र ऐसे भी होते हैं जो वेबसाइट पर सामग्री को कम समय में पढ़ना पसंद करते हैं। और यूट्यूब जैसे आप देखेंगे तो आपको लंबे समय तक उसको देखते रहना पड़ा रहेगा पड़ता है और आप उसमें मतलब आपको ज़्यादा समय लगता है। और कोई कंटेंट आप पढ़ना चाहेंगे उसी कंटेंट को तो बहुत ही कम समय में आप पढ़ सकते हैं। और चूँकि आप लोगों का मुझ पर भरोसा है, क्योंकि लगभग साढ़े दस हज़ार छात्र पूरे देश के बहुत से प्रतिष्ठित और प्रसिद्ध विश्वविद्यालयों के मेरे साथ आज जुड़े हुए हैं, इस सब के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं कि आपने मुझे इतना प्यार दिया और आप लोग मुझ पर भरोसा करते हैं, विश्वास करते हैं कि मेरी सामग्री बहुत अच्छी स्तरीय रहती है, प्रामाणिक रहती है। ये आप लोगों का ओपिनियन है, मैं अपने बारे में नहीं बता रहा हूँ। तो मेरा यह एक विनम्र प्रयास है कि मेरी पाठ्य सामग्री हमेशा आप लोगों के अप्रोच में रहे और जब भी चाहें आप उसको रिफ़र कर पाएँ। तो इसलिए मैंने 22 जुलाई 2023 को यह वेबसाइट लॉन्च किया था, हिंदी शिखर। और इसमें अभी तक आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर होम पेज मैं आपको दिखा देता हूँ रिफ्रेश करके। तो होम पेज में जब आप जाकर देखेंगे तो लगभग एक साल में यहाँ पर चार लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ तीन लोगों ने लोगों ने इस वेबसाइट को विजिट किया है। मैं आपको रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं चार लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ छः। तो धीरे धीरे लोग मेरी वेबसाइट को देख रहे हैं, लोगों के मन में ये इस वेबसाइट के प्रति विश्वास भी जागृत हो रहा है जो मुझे जानते भी नहीं हैं। तो आप सबसे मेरी गुजारिश है कि मेरी इन वेबसाइट्स का आप लाभ ज़रूर उठाएं, ज़रूर देखें और मेरे कंटेंट तक अपना पहुंच सुनिश्चित करें और इसे आप सब्सक्राइब भी करें, मतलब आप फॉलो भी करें। जैसे यहाँ राम की शक्ति की मूल संवेदना, ये देखिए बहुत ही मेहनत करके मैंने यहाँ पे यहाँ कंटेंट अपलोड किया हुआ है, तो ये सब आपको देखना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने अलग अलग यहाँ पर शीर्षक दिया हुआ है, कैटेगरी बनाया हुआ है। यहाँ पर यह होम पेज है मेरा, और मैं आपको जनरल डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, लिंक मैं दे दूंगा, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर प्रचुर मात्रा में आपको पाठ्य सामग्री उपलब्ध होगी। फिर हिंदी साहित्य है, हिंदी साहित्य के अंतर्गत देखिए अंधेरे में कविता का सारांश, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा और भी आर्टिकल होंगे जो यहाँ पर डिस्प्ले नहीं हो रहे हैं। भारतीय काव्य शास्त्र है, इसके अंतर्गत आपको औचित्य संप्रदाय, रीति संप्रदाय, ऐसे ही और बहुत सारे आर्टिकल यहाँ पर देखने को मिलेंगे, दो ही डिस्प्ले हो रहा है। इसके बाद पाश्चात्य काव्य शास्त्र, इसके अंतर्गत आपको पाश्चात्य काव्य शास्त्र के अंतर्गत मनोविश्लेषणवाद क्या है, स्वच्छंदतावाद क्या है, जॉन ड्राइडन, युग परिवेश और आलोचना सिद्धांत। साथ ही साथ आपको मैं बता रहा हूँ कि जितने भी मैंने आर्टिकल डाले हैं उसमें प्रायः मैंने वीडियो भी इम्बेड किया है, वीडियो भी डाला हुआ है, तो ये दोनों प्रकार से आपको फायदा पहुंचाने वाला है। ये जो मेरी वेबसाइट है आप लोगों को दोनों प्रकार से इससे फायदा मिलने वाला है। इसके बाद हिंदी आलोचना है। हिंदी आलोचना में आलोचना में आलोचना का अर्थ, परिभाषा, स्वरूप और प्रकार, काव्य में लोकमंगल की साधनावस्था, हिंदी आलोचना का उद्भव और विकास, ऐसे सारे आर्टिकल आपको मिल जाएंगे। छायावाद के अंतर्गत राम की शक्ति पूजा की मूल संवेदना या केंद्रीय संवेदना, छायावाद, महादेवी वर्मा की काव्य संवेदना, ये हमारी खाली ग्लिम्स बता रहा हूं आपको। शोध और अनुसंधान, इसके अंतर्गत अनुसंधान के मूल तत्व, अनुसंधान के प्रकार, अनुसंधान और आलोचना, इस प्रकार के आर्टिकल पढ़ने को मिलेंगे। प्रयोजन मूलक हिंदी के अंतर्गत आपको प्रयोजन मूलक हिंदी भी आजकल बहुत सारी परीक्षाओं में शामिल होता है, ग्रेजुएशन या फिर पीजी के। तो अभी देखिए प्रयोजन मूलक हिंदी के अंतर्गत मैंने यहाँ पर क्या क्या अपलोड अपलोड किया हुआ है। और नेट कनेक्टिविटी की समस्या नजर आ रही है। और नाटक और एकांकी देखते हैं। नाटक के तत्व, तो हिंदी के लोकनाट्य, प्रयोजन मूलक हिंदी भी देख लेते हैं। ये देखिए भाषा की प्रकृति, प्रवृत्तियां और विशेषताएं, राजभाषा हिंदी और अनुवाद का अंतर संबंध, प्रशासनिक हिंदी की चुनौतियां और समस्याएं। इसके बाद विविध विषय में भी बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। आप डायरेक्टली देखना चाहते हैं कि किस टॉपिक के अंतर्गत क्या है, तो ये मेरा साइट मैप देख सकते हैं। साइट मैप पर जैसे भी आप क्लिक करेंगे ये सारे आपको यहाँ पर आर्टिकल इनके अंतर्गत आपको देखने को मिल जाता है। तो ये मैं बहुत से बहुत ही मेहनत से बनाया हूँ। और आप लोग सोच रहे होंगे कि बहुत दिनों के बाद मेरा लेक्चर क्यों आ रहा है, तो आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि मैं इसी सबको सीख रहा था और मेरे वेबसाइट को मैं यहाँ पर अपलोड भी कर रहा था। इसके बाद मेरी जो दूसरी वेबसाइट है उसको भी आप जरा देख लीजिए। तो इस वेब वेबसाइट का नाम है हिंदी शिखर, इसका मैं लिंक नीचे दे दूंगा। आप जैसे ही यहाँ पर लिखते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, अगर इस वेबसाइट को आप विजिट करना चाहते हैं तो मैं बता देता हूँ कैसे विजिट कर सकते हैं। आप यहाँ पर जाकर लिख दीजिए गूगल में W W W dot Hindi Shikhar dot com. अब चूंकि पता है कि यह Bhoopendra Pandey सर की वेबसाइट है तो आपको इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपको यहाँ पर प्रामाणिक पाठ्य सामग्री भी पढ़ने के पढ़ने को मिलेगी और यदि कोई आप सुझाव भी देना चाहते हैं तो बेझिझक मुझे अपना सुझाव दे सकते हैं।
अभी मैं दोबारा इसको ओपन कर देता हूँ गूगल पे जाके। तो ये यहाँ पर आप जैसे लिखेंगे W W W dot Hindi Shikhar dot com, Hindi S H S H I K H E R Shikhar dot com, Hindi Shikhar dot com जैसे क्लिक करेंगे वेबसाइट ओपन हो जाती है। ये तो मेरी पहली वेबसाइट हो गई। और दूसरी वेबसाइट एक और है, वह है हिंदी अदब डॉट कॉम। तो W W W dot Hindi adab dot com. अदब का मतलब भी साहित्य या फिर शिष्टाचार होता है। ये मेरी दूसरी वेबसाइट है हिंदी अदब डॉट कॉम, क्योंकि अधिकांश छात्र इसको विजिट नहीं कर रहे हैं और मेरे से नोट्स मांगते रहते हैं, सर पीडीएफ नोट्स दे दीजिए, नोट्स दे दीजिए। जहां पर मुमकिन होता है मैं आपको दे देता हूं, ऐसा मेरे मन में कुछ नहीं, सब आपके लिए है। मेरे जो भी नोट्स हैं और ये जो कंटेंट जो आप देख रहे हैं मैं अपने लिए नहीं, आप लोगों के लिए बनाया हूँ। और इसलिए मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता देता हूँ कि कंटेंट यहाँ पर मिलेगा आपको, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। पीडीएफ में कई बार कुछ दिक्कतें हो जाती हैं। तो ये देखिए हिंदी अदब है, तो ये हिंदी यहाँ पर, यहाँ पर भी मैं साइट मैप बनाया हूँ। ये साइट मैप पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये साइट मैप खुल जाता है, मतलब क्या क्या कैटेगरी में क्या क्या आर्टिकल आपको पढ़ने को मिलेगा। जैसे भारत पाश्चात्य काव्य शास्त्र में आप क्लिक करेंगे तो देखिए रूसी रूपवाद, प्लेटो का प्रत्ययवाद या प्रत्यय सिद्धांत, मार्क्सवादी साहित्य और कला चिंतन, <clears throat> अभिजात्यवाद क्या है, मिथक क्या है, प्लेटो का प्रत्यय सिद्धांत, प्लेटो का काव्य सिद्धांत, अरस्तु का अनुकरण सिद्धांत। यह सब आर्टिकल में जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस ये आर्टिकल तो ओपन हो जाएगा और साथ में मैंने यहाँ पर अपना वीडियो भी लगा दिया है, तो आप वीडियो भी देख सकते हैं, है ना। तो इस पर मैं बहुत ज़्यादा मेहनत किया हूँ, इसलिए मैं अभी पिछले एक माह से बहुत ज़्यादा बिजी था, इसमें व्यस्त था यही सब बनाने के लिए। तो मुझे लगता है कि आशा नहीं विश्वास है आप लोगों को मेरा यह प्रयास पसंद आएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएंगे। और जो छात्र अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करके पाठ्य सामग्री तैयार करता हूं आप लोगों के लिए। तो ये जैसे साइट मैप मैंने आपको दिखा दिया पाश्चात्य काव्यशास्त्र, इसी तरह भारतीय काव्यशास्त्र के साइट मैप पे आप क्लिक करेंगे, अभी एक आर्टिकल अलंकार संप्रदाय है आगे और अपलोड करूंगा। इसी प्रकार भाषा, भाषा विज्ञान हो गया। धीरे धीरे मैं दूसरी वेबसाइट है, ये नई वेबसाइट है, इसको भी अपलोड कर रहा हूँ। शब्द और पद में अंतर, विभिन्न वाद और अवधारणाएं, इतनी सारी अवधारणाएं हैं। अति यथार्थवाद क्या है, मार्क्सवादी साहित्य और कला चिंतन, अभिजात्यवाद क्या है, प्रतीक क्या है, साहित्य का उद्देश्य, यथार्थवाद क्या है, फैंटेसी क्या है, अस्तित्ववाद क्या है, संरचनावाद क्या है। तो बहुत मेहनत से तैयार किए गए यहाँ पर कंटेंट आपको देखने को मिलेंगे। तो जिस भी आप साइट मैप पर क्लिक करेंगे उसके अंतर्गत जितने भी आर्टिकल हैं आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही मैंने इस पर मेहनत किया है। तो आप लोगों को क्या करना है, इस वेबसाइट को आप एक तो आपको फॉलो करना है ताकि मेरे कोई भी कंटेंट हो आपको पता चलते रहे और आपको स्तरीय पाठ्य सामग्री के लिए बार बार कहीं जाना ना पड़े। इसको बुक मार्क करके रख लें। तो ये मेरी दो वेबसाइट, आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे और, और मतलब व्यापक रूप में इसको पसंद भी किया जा रहा है।
हिंदी अदब में मैं भी ज़्यादा काम नहीं कर पाया हूँ, लेकिन जो हिंदी शिखर ये जो मेरी वेबसाइट है, इसमें अभी तक आप देख पा रहे हैं कि चार लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ पचपन व्यूज़ आ चुके हैं, जो कि थोड़ी थोड़ी देर पहले छः सौ छः था। तो मुझे आशा ही नहीं विश्वास है कि मेरी हिंदी शिखर जो वेबसाइट है और हिंदी अदब जो वेबसाइट है, ये आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगेगी। और इसके बारे में ये वेबसाइट कैसे अच्छी लगी या कुछ इसमें कुछ कमी रह गई या फिर मैं क्या कुछ अच्छा कर सकता हूँ आप लोगों के लिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट देकर ज़रूर बताएं। आप अपने मित्रों के साथ भी साझा करें मेरे आर्टिकल और मेरे लेक्चर्स। साथ ही यदि अभी तक आपने मेरे लेक्चर्स को सब, मतलब मेरे वीडियो को, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।